नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। पैसे गिनते गिनते थक जाओगे। नब्बे वर्षों बाद तेरह जुलाई को आषाढ़ गुरु पूर्णिमा, छह राशियाँ होंगी करोड़पति। दोस्तों, पूरे नब्बे सालों के बाद तेरह जुलाई दिन बुधवार को दिखेगा आषाढ़ गुरु पूर्णिमा का चाँद। इन छह राशि वालों की लगने वाली है लॉटरी। दोस्तों, इन छह राशि वालों के ऊपर माता लक्ष्मी का आशीर्वाद अब बनने वाला है। तेरह जुलाई दिन बुधवार को आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन बन रहे हैं कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग। इस दिन महालक्ष्मी योग और साथ ही सर्वार्थ सिद्ध योग और अमृत सिद्ध योग का निर्माण हो रहा है, जिसके कारण माता लक्ष्मी की विशेष कृपा इन छह राशियों पर पड़ने जा रही है। माता लक्ष्मी जी स्वयं अब इन छह राशि वालों के घर में पधार रही हैं, जिससे अब इन छह राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं। दोस्तों, इनके जीवन में एक नया लाभ देखने को मिलेगा। माता लक्ष्मी की कृपा से अब इनका भाग्य सातवें आसमान पर रहेगा। दोस्तों, आषाढ़ माह में पड़ने वाली पूर्णिमा को आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन चार वेदों का ज्ञान देने वाले महर्षि वेदव्यास जी का जन्म हुआ था। मानव जाति के प्रति उनके योगदान को देखते हुए उनके जन्मोत्सव को गुरु पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है। महर्षि वेदव्यास जी ने पहली बार मानव जाति को चारों वेदों का ज्ञान दिया था, इसीलिए इन्हें प्रथम गुरु की उपाधि दी जाती है। साथ ही साथ आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु साथ ही माता लक्ष्मी जी का विशेष रूप से पूजन किए करने का महत्व है। जी हाँ दोस्तों, इस बार गुरु पूर्णिमा का पर्व तेरह जुलाई दिन बुधवार को मनाया जाएगा। पंचांग के अनुसार इस साल आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन मंगल, बुध, गुरु गुरु और शनि शुभ स्थिति में है। इनकी इस शुभ स्थिति की वजह से आषाढ़ गुरु पूर्णिमा पर कई सारे राजयोग और धनयोग का निर्माण हो रहा है। इस बार की गुरु पूर्णिमा बहुत ही ज़्यादा खास मानी जा रही है। इस बार की यह आषाढ़ गुरु पूर्णिमा बहुत ही शुभ संयोगों में आ रही है। इस पावन दिन पर आप सुबह जल्दी उठकर स्नान करें। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करने से बहुत ही अधिक महत्व होता है। जो लोग पवित्र नदियों में स्नान करते हैं उन्हें अच्छे पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। साथ ही सूर्योदय से पहले उठें, नहा धोकर फिर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा आराधना करें, क्योंकि पूर्णिमा की तिथि भगवान विष्णु जी को समर्पित है और माता लक्ष्मी जी इस दिन काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं। इसलिए इस दिन आप पूजा पाठ करने के बाद फिर अपने गुरु से आशीर्वाद लें। इस दिन आप गुरु दीक्षा ले सकते हैं, गुरु से आप यानी कि मंत्र ले सकते हैं, जो गुप्त मंत्र होता है। इस दिन गुरु को कुछ न कुछ दान जरूर करना चाहिए।
इस दिन आप अपने गुरु के यहाँ गुरु का दर्शन करने ज़रूर जाएँ या फिर अपने घर पर ही गुरु को बुलाकर उन्हें यथा योग्य संभव कुछ दान ज़रूर करें। दोस्तों, इस दिन गुरु को दान करने का सर्वश्रेष्ठ दिन माना जाता है और गुरु की सेवा करने से ही विशेष रूप से पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन किसी गरीब निर्धन को दान करने से, साथ ही साथ सफ़ेद वस्तुओं का दान करने से अच्छे पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। अगर आप बाहर कहीं नहीं जा सकते, तीर्थ या फिर नदी सरोवर में तो अपने घर पर ही गंगा जल डालकर ज़रूर नहाएँ तो विशेष लाभ होता है। दोस्तों, खास बात तो यह कि इस बार की आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन सर्वार्थ सिद्धियोग और अमृत सिद्धियोग का निर्माण हो रहा है, जिसके कारण माता लक्ष्मी जी काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में रहने वाली हैं। साथ ही साथ आषाढ़ गुरु पूर्णिमा का चाँद अन्य पूर्णिमाओं की तुलना में काफ़ी बड़ा दिखाई देगा और चमकीला दिखाई देगा। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि कई वर्षों के बाद ऐसा महादुर्लभ शुभ संयोग इस बार की आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन बन रहे हैं, जिससे अब माता लक्ष्मी की खास कृपा कुछ विशेष राशियों पर पड़ने जा रही है। अब इन राशियों का, इन राशियों की लॉटरी लगने वाली है, धन से मालामाल बनने वाले हैं, धन संपत्ति में इजाफा होगा, व्यापार में तेज़ी से वृद्धि देखने को मिलेगी। तो आखिर ये भाग्यशाली राशियाँ कौन-कौन सी है जिन्हें विशेष लाभ होने जा रहा है इस बार की आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन? आज हम आपको इस वीडियो में इन्हीं भाग्यशाली राशियों के बारे में बताएँगे। तो दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप एक लाइक ज़रूर कर दें, साथ ही साथ दोस्तों के बीच इसे शेयर कर दें और एक रिक्वेस्ट और है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर दबाइएगा और इस वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए बात करते हैं इन विशेष राशियों की जिनका भाग्य उदय होने वाला है इस बार की आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन। दोस्तों, इस लिस्ट में सबसे पहला जो नाम आता है वो यहाँ पर मेष राशि का। मेष राशि के आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकने वाली है, भाग्य उदय होने वाला है, भाग्य में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। जो कार्य आपके अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। महत्वपूर्ण सफलताएँ मिलती नजर आएगी। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी। धन संपत्ति में लाभ होगा, साथ ही व्यापार में दुगने धन लाभ के साथ आगे बढ़ सकते हैं। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो कार्य आपके अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। धन संपत्ति में तेजी से इजाफा करते नजर आएँगे। आप इसमें आपकी जो आमदनी होगी वो दुगनी होगी। रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा। माता लक्ष्मी कृपा से अब आपको ज़मीन प्रॉपर्टी से विशेष लाभ होगा। साथ ही साथ कहीं पर भी आप बिजनेस व्यापार करके मुनाफा कमा सकते हैं। विदेश जाने के सपने पूरे होंगे, गाड़ी वाहन का सपना साकार होगा। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ देखने को मिलेगा। माता लक्ष्मी कृपा से अब आपकी आमदनी दुगनी बढ़ सकती है। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। जो कार्य रुके हुए थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। साथ ही धन संपत्ति के मामले में काफ़ी लकी रहने वाले हैं।
माता लक्ष्मी कृपा से अब आपकी आमदनी बढ़ जाएगी और साथ ही साथ कई क्षेत्रों से विशेष लाभ होगा। माँ लक्ष्मी कृपा से बता दे कि अब आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दे, वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि के आपको बता दे कि अब कई विशेष अवसर आपको प्राप्त होंगे। तेरह जुलाई को आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन कई सारे दुर्लभ संयोग बन रहे हैं, इसलिए माता लक्ष्मी की खास कृपा आपके ऊपर रहेगी। अब परिवार में सुलह होगी, परिवार में मतभेद दूर होंगे और परिवार में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा। कुछ अच्छे काम के लिए विदेश जा सकते हैं, बिजनेस व्यापार कारोबार के सिलसिले से यात्राएं करनी पड़ सकती है। नौकरी में प्रमोशन और नौकरी में पद प्रतिष्ठा मान सम्मान सब कुछ मिलता नजर आएगा। कई क्षेत्रों से विशेष लाभ होगा। जो कार्य रुके हुए थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ आपके सपने अधूरे थे तो उसे भी पूरा करेंगे। धन संपत्ति में लाभ होगा। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से विशेष उपलब्धि प्राप्ति होगी। जो कार्य अभी तक अधूरे पड़े थे उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। साथ ही सफलताएं कदम चूमेगी। व्यापार में वृद्धि होगी। धन संपत्ति का लाभ होगा। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से विशेष लाभ होगा। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं काफ़ी कारगर साबित होगी। धन संपत्ति के मामले में काफ़ी लकी रहने वाले हैं। अब अगली जो राशि आती है तीसरी दोस्तों, वो है तुला राशि। तुला राशि को अब आपकी किस्मत चमक जाएगी। व्यापार धन में विशेष लाभ होगा। पारिवारिक जीवन में सुलह होगी। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों में लाभ होगा। आपका वैवाहिक जीवन काफ़ी सुखमय रहेगा। संतान प्राप्ति के प्रबल योग बन रहे हैं। इस बार की आषाढ़ गुरु पूर्णिमा आपके लिए काफ़ी शुभ और लकी रहने वाली है। बता दें कि आपकी नौकरी लगेगी, नए बिजनेस व्यापार कारोबार की शुरुआत करेंगे। घर में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा। कथा वार्ता शुभ मंगल कार्य होंगे। साथ ही मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। अब अगली यानी ये चौथी जो राशि आती है वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि का आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकने वाली है। धन संपत्ति के मामले में काफ़ी लकी रहने वाले हैं। व्यापार में वृद्धि होगी, लाभ के योग बने रहेंगे। लगातार आपके धन में वृद्धि होगी। अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे, साथ ही पेंडिंग काम पूरा करेंगे। प्रेम जीवन में खुशियां बरसेंगी। लव लाइफ अच्छी रहने वाली है। लव पार्टनर कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ काफ़ी अच्छा वक्त बिताने का मौका मिलेगा। व्यापार के मामले में काफ़ी लकी रहने वाले हैं। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से विशेष लाभ होगा। अब अगली यानी जो पांचवी जो राशि आती है वो है यहाँ पर मीन राशि। मीन राशि आपको बता दें कि आपके धन के मामले में विशेष लाभ होगा। बता दें कि इसमें आपको किसी करीबी मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। मित्रों के साथ काफ़ी उठना बैठना और सहयोग की भावना दिखेगी। साथ ही साथ रिश्तेदारों में सुलह होगी। रिश्तेदारों में मेल जोल बनाए रखेंगे तो विशेष लाभ होगा। कुछ अच्छे कार्यों में उपलब्धियां देखने को मिलेगी। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। साथ ही महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त होंगी। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं काफ़ी कारगर साबित होगी। बेहतर लाभ के योग बनेंगे। साथ ही साथ आपके मन की इच्छाएं भी पूरी होंगी। अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे। लगातार आप अगर किसी काम पर प्रयास है तो उसमें सफलता मिलेगी। आमदनी बढ़ेगी। नौकरी हो और रुका हुआ फंसा हुआ चाहे पैसा हो, उसमें भी आपको वृद्धि देखने को मिलेगी। बैंक से लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो सकती है और साथ ही साथ रुके हुए तमाम कार्य भी पूरे होंगे। अब अगली यानी जो छठवीं जो राशि आती है वो है यहाँ पर मिथुन राशि।
मिथुन राशि आपको बता दें कि अब इस बार के यह आषाढ़ गुरु पूर्णिमा के दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बनने से माता लक्ष्मी की अपार कृपा बनी रहेगी। माँ लक्ष्मी कृपा से अगर स्टूडेंट है तो बड़े संस्था में दाखिला ले पाएंगे, उच्च शिक्षा की प्राप्ति हो तो विदेश जा सकते हैं। साथ ही साथ आपको कोई महत्वपूर्ण रिजल्ट देखने को मिलेगा, बड़े संस्था में दाखिला ले पाएंगे। आपको कंपटीशन प्रतियोगी परीक्षा में विशेष लाभ होगा। स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। स्वास्थ्य को लेकर जो दिक्कतें थी, जो मतभेद थे, वो भी दूर हो जाएंगे। साथ ही कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से विशेष लाभ होगा। आपको कार्यों में वृद्धि देखने को मिलेगी। धन संपत्ति के मामले में काफ़ी लकी रहने वाले हैं। व्यापार में तेजी से मुनाफा करेंगे और तेजी से विस्तार करेंगे। दोस्तों, ये छह राशियां ऐसी हैं जो कि इस बार माता लक्ष्मी की कृपा पात्र बन रही हैं। माता लक्ष्मी कृपा से इन्हें दुगने धन लाभ के योग बन रहे हैं। तो कमेंट में जरूर लिखेगा जय माँ लक्ष्मी। और साथ ही साथ दोस्तों प्रेम से बोलिए जय माँ लक्ष्मी। साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों को ये शेयर कर दीजिएगा। और यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को और ऑल पे सेलेक्ट जरूर करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।